PM मोदी के शिमला दौरे को लेकर शिमला के Rijh मैदान पर क्या कुछ तैयारियां हैं, इसका जायजा Khabrain Abhi Tak के हिमाचल ब्यूरो चीफ अरुण उनियाल ने लिया के देखे।
मेरे ठीक पीछे आप देख सकते हैं, ये शिमला का वही ऐतिहासिक रिज मैदान है जहां कभी 1971 में स्वर्गीय इंदिरा गांधी ने बतौर प्रधानमंत्री हिमाचल के स्टेटहुड का ठिठुरती दिन के वक्त, जब वो 25 जनवरी का वक्त था, तब हिमाचल को पूर्ण राज्यत्व का ऐलान किया था। उन प्रधानमंत्री के बाद हिमाचल प्रदेश के इसी ऐतिहासिक रिज मैदान पर प्रधानमंत्रियों के संबोधन का एक दौर चला, मुख्यमंत्रियों के शपथ लेने का एक दौर चला और ठीक बाएं तरफ अब आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल शिमला आने वाले हैं और उनके संबोधन का इंतजार भाजपा के नेता और भाजपा के कार्यकर्ता शिद्दत से कर रहे हैं। वो चाहते हैं उनके प्रधानमंत्री जब आएं तो यहां पर चुनाव का एक माहौल बनाकर वापस चले जाएं। लेकिन इस चुनावी माहौल के भीतर हिमाचल प्रदेश की आम जनता क्या चाहती है, वो जनता क्या चाहती है जो प्रधानमंत्री के कुछ बातों को सुनना चाहती है, उनके पुराने वायदों को पूरा होते देखना चाहती है, जिसमें सेब का मुद्दा हो सकता है, जिसमें एप्पल जूस के कंसंट्रेट का मामला हो सकता है। लेकिन सबसे बड़ी नजर अगर 15 मिनट के संबोधन में आम जनता की रहने वाली है, वो रहने वाली है उस ओल्ड पेंशन स्कीम की बहाली को लेकर, जिसमें लगभग एक लाख हिमाचल के ऐसे सरकारी कर्मचारी हैं जो लगातार ये मांग कर रहे हैं, न्यू पेंशन स्कीम नहीं, हमें बुढ़ापे का सहारा चाहिए, हमें ओल्ड पेंशन स्कीम चाहिए। नरेंद्र मोदी इसका ऐलान क्या अपने 15 मिनट के संबोधन में करेंगे या फिर इंतजार करना पड़ेगा गुजरात और हिमाचल के चुनावों के ऐलान से वक्त का, या उसके बाद ये मौका फिर बन सकता है जब प्रधानमंत्री इस तरफ आगे बढ़ते दिखाई दें और वो 2024 का लोकसभा का चुनाव का वक्त हो सकता है। लेकिन 15 मिनट के इस संबोधन पर हिमाचल के जनता की नजर रहने वाली है और वो सिर्फ इसीलिए रहने वाली है क्योंकि गुजरात के साथ हिमाचल के भी चुनाव हैं। प्रधानमंत्री जब बोलेंगे तो हिमाचल के आम जनता के और खास तौर पर यहाँ के कर्मचारियों के दिल में यही सवाल जरूर बना रहेगा। ये दिगर बात है, भाजपा के तमाम नेता, भाजपा के कार्यकर्ता पलक पावड़े इसी स्टेज पर अपने प्रधानमंत्री का इंतजार कर रहे हैं। तमाम तरह के इंतजाम प्रधानमंत्री की सुरक्षा को लेकर, उनके सिर्फ तीस मिनट के आ, पूरे देश भर के साथ आ, किए जाने वाले वर्चुअल मोड पे आ, कार्यक्रम को लेकर और 15 मिनट के संबोधन को लेकर यहाँ इंतजार कर रही है। इस इंतजार की घड़ी के बीच इन सवालों को हिमाचल की जनता 15 मिनट के उस वक्त में तोलेगी जब वो 15 मिनट प्रधानमंत्री हिमाचल के लिए, हिमाचल के लोगों के लिए अपने पुराने वादों को पूरा करने से जुड़े या फिर कुछ नए वादे करने की बात को करते दिखाई देंगे। कैमरामैन सुभाष के साथ अरुण उनियाल, Khabrain Abhi Tak.